आखिर क्यों टीम इंडिया डर रही है पाकिस्तान में आईसीसी वर्ल्ड कप खेलने से? दोस्तों, पहले तो फरवरी 2025 में चैंपियंस ट्रॉफी होस्ट करेगा पाकिस्तान। ये एक ओडीआई फॉर्मेट टूर्नामेंट है, 50 ओवर के मैच होंगे, आठ टीमें करेंगी पार्टिसिपेट। उसके बाद इंग्लैंड में होगा वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल। फिर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है इंडिया श्रीलंका में। ये जो है ना टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, अब यहाँ पे आपको टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप अभी तो हुआ है 2024 में, तो हाँ बिल्कुल ओडीआई वर्ल्ड कप हर चार साल में होता है, चैंपियंस ट्रॉफी हर चार साल में होती है, मगर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो साल में होता है। तो अभी देखो क्या है कि कई पाकिस्तानी जर्नलिस्ट अब ओपनली ये बात कह रहे हैं कि अगर इंडिया चैंपियंस ट्रॉफी खेलने के लिए पाकिस्तान नहीं जाता तो हो सकता है कि पाकिस्तान भी सेम टाइप का हाइब्रिड मॉडल डिमांड करे जब भारत में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होगा। यहां पर आपको समझना होगा कि एक बड़ा आईसीसी टूर्नामेंट होस्ट करना पाकिस्तान के लिए कितना इंपॉर्टेंट है। और हाल ही में भारत ने जो 2023 का ओडीआई वर्ल्ड कप होस्ट किया था, उससे इंडियन इकोनॉमी में जितना पैसा आया था ना, वो देखकर पाकिस्तान डेस्परेटली चाहता है कि इनके देश में भी एक आईसीसी टूर्नामेंट हो जाए, क्योंकि आखिरी बार पाकिस्तान ने जब एक आईसीसी टूर्नामेंट होस्ट किया था तब साल था 1996। जी हां, 1996 से लेकर अभी 2024 चल रहा है। पाकिस्तान ने तब से लेकर अब तक एक भी बड़ा आईसीसी टूर्नामेंट खुद होस्ट नहीं किया है। और ये जो शेड्यूल मैंने आपके सामने रखा है, इससे आप यह भी समझ पाओगे कि पाकिस्तान को अभी के लिए एक मौका मिला है। लंबे समय के बाद 96 के बाद से मैं कहूंगा इनके पास एक मौका है एक बड़ा आईसीसी टूर्नामेंट होस्ट करने का। नहीं तो अगर ये ये मौका इनके हाथ से निकल गया, वैसे देखो टूर्नामेंट तो ये लोग होस्ट कर लेंगे, मगर इंडिया का मैच आपने अगर होस्ट नहीं किया तो मेजर जो रेवेन्यू टिकटिंग सेल्स का, टेलीविजन राइट्स का, ये पाकिस्तान के बोर्ड के हाथ से निकल जाएगा। ये लोग उतनी कमाई नहीं कर पाएंगे जितना लेट सपोज अगर इंडिया लाहौर में या फिर इस्लामाबाद में खेलता तो यह कर पाते। और जैसा कि आप देख रहे हैं, फरवरी 2025 के बाद लंबे समय तक पाकिस्तान के पास कोई मौका नहीं आएगा कोई भी आईसीसी टूर्नामेंट होस्ट करने का, जबकि इंडिया 2026 में, उसके अलावा 2029 में और 2031 में होस्ट या फिर को होस्ट करेगा वेरियस आईसीसी टूर्नामेंट्स। और अगर यहां पर आपका सवाल यह है कि एक कंट्री अगर ये जो आईसीसी टूर्नामेंट है ये होस्ट करे तो क्या इससे इकोनॉमी को फायदा मिलता है? क्या बहुत फायदा मिलता है? टूरिज्म में, लोकल इकोनॉमी में, हर जगह से, होटल्स में हर जगह देखा जाता है ज्यादा इकोनॉमिक एक्टिविटी होती है। अभी जो 2023 का हमने ओडीआई वर्ल्ड कप जो होस्ट किया, इंडिया में चाहे फाइनल हम हार गए हो, मगर ओवरऑल इंडियन इकोनॉमी में 2.6 बिलियन डॉलर का इन्फ्यूजन हुआ था। इसलिए एक बार को आप कह सकते हैं कि बहुत सारे जो ब्रॉडकास्टिंग राइट्स हैं ये जाते हैं आईसीसी के पास। मगर याद रखिएगा, आईसीसी जो कमाई करता है वह भी बाद में बाकी क्रिकेटिंग नेशंस में बंटता है और बीसीसीआई को सबसे बड़ा शेयर मिलता है उसका। तो पाकिस्तान ने यह बात देखी है कि 2023 के वर्ल्ड कप से इंडियन इकोनॉमी को कितना बेनिफिट हुआ है और आने वाले टाइम में भी जो तीन बड़े आईसीसी इवेंट हम होस्ट करेंगे उसका भी इकोनॉमिक इंपैक्ट आप इंडियन इकोनॉमी पर देखोगे।
बिलियन डॉलर, जो एक बार को आप कह सकते हैं इंडियन इकोनॉमी के लिए कोई बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है। ऐसा नहीं है कि उसके बारे में हम सोचते रहे हैं क्या बड़ा पैसा आया था हमारे देश में, मगर पाकिस्तान जैसे कंट्री के लिए आप समझ सकते हैं पाकिस्तान में टूरिज्म कहीं से इंक्रीज नहीं हुआ है, क्रिकेट टूरिज्म तो बिल्कुल भी इंक्रीज नहीं हुआ है। उसके अलावा आप देखोगे जो इनकी डोमेस्टिक टी ट्वेंटी लीग है पीएसएल, ये लगातार लॉसेस सफर कर रही है क्योंकि पीसीबी ने जिस तरीके से स्ट्रक्चर बनाए हैं फ्रेंचाइजीज का, उसकी वजह से पीएसएल ओवरऑल आज भी लॉस मेकिंग ही है, इसकी वैल्यू नहीं बढ़ रही। और देखो अभी रिसेंटली जिस तरीके से टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में पाकिस्तान की cricket team quarter final, semifinal वहां तक भी नहीं पहुंच पाई, ग्रुप स्टेज में ही नॉकआउट हो गई अफगानिस्तान से हारकर। तो इसका भी नेगेटिव इंपैक्ट पीएसएल पर आएगा। आप देखोगे ज्यादातर आईपीएल के जो भी मैचेस होते हैं स्टेडियम हमेशा भरे आपको मिलेंगे। पीएसएल के कई मैचेस में आप देख लीजिए स्टेडियम खाली मिलेंगे। पाकिस्तान के खुद ही जो उनकी डोमेस्टिक ऑडियंस है वही पीएसएल देखने के लिए नहीं जाती। तो अब यहां पर आप समझ गए होंगे कि पाकिस्तान के लिए जो ये आईसीसी टूर्नामेंट है ये होस्ट करना कितना इंपॉर्टेंट है। और अगर पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड या फिर ऑस्ट्रेलिया वर्सेस इंग्लैंड, अब हालांकि अभी तो हमको यह भी पता नहीं है कि क्या इंडिया के साथ साथ क्या ऑस्ट्रेलिया या बाकी कंट्री पाकिस्तान में जाने के लिए विल बी कंफर्टेबल, क्योंकि पाकिस्तान में रिसेंटली टेररिज्म की वेव में काफी बढ़ोतरी हुई है। तो अगर इंडिया नहीं जाता पाकिस्तान में, यह भी देखना होगा कि इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया ये दोनों क्रिकेट टीम भी क्या दिए जाएंगे पाकिस्तान में, क्या ये कंफर्टेबल होंगे। और वैसे भी अगर मान लो या जाते भी हैं तो याद रखिएगा मेन रेवेन्यू आता है। जब इंडियन क्रिकेट टीम खेलती है, टूर्नामेंट पाकिस्तान ने होस्ट कर लिया, इंडिया का कोई मैच नहीं हुआ तो कहीं से भी पाकिस्तान बोर्ड की अर्निंग होगी नहीं। अब एक बार को इंडिया का जो स्टांस है हम ये देखते हैं, हमारा जो मेन ऑफिशियल स्टांस है वह ये रहता है कि पाकिस्तान एक सेफ कंट्री नहीं है, हमें हमारे प्लेयर्स की सेफ्टी को लेकर कंसर्न है, जो बिल्कुल होना भी चाहिए। इंडियन प्लेयर्स टॉप टारगेट होंगे पाकिस्तान की आतंकवादी संगठनों के। मगर इसके अलावा भी अगर हम देखें जिस तरीके से कश्मीर में आतंकवाद बढ़ रहा है, पाकिस्तान से आतंकवादी इंडिया में आ रहे हैं और हमारे जवानों पर अटैक कर रहे हैं। जब हमारे जवान ट्रांसपोर्ट हो रहे होंगे तब ट्रक पर अटैक करेंगे, ऐसे अटैक जब हो रहे हैं तो वैसे भी पाकिस्तान के साथ मेरे हिसाब से खेलना भी बनता नहीं है। गौतम गंभीर आज के समय कोच है इंडियन क्रिकेट टीम के। इनकी एक पुरानी जो स्टेटमेंट है बहुत ज्यादा वायरल हो रही है। इन्होंने ये कहा था कि पाकिस्तान के साथ मैच नहीं खेलने चाहिए, पाकिस्तान में जाना नहीं चाहिए, क्योंकि अगर हम पाकिस्तान के अगेंस्ट खेलते हैं पाकिस्तान में तो जो हमारे जवान अल्टीमेट सैक्रिफाइस दे रहे हैं देश की सिक्योरिटी के लिए, हम उनके साथ जस्टिस नहीं कर रहे होंगे। और यह जो क्लिप है ये आज के समय सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रही है, यहां पर आप देख पाओगे। आज के समय गौतम गंभीर एक बहुत ज्यादा स्ट्रांग वॉइस बन चुके हैं विद इन इंडियन क्रिकेट। तो ये जो इनकी स्टेटमेंट है मैटर करती है। ये स्टेटमेंट हालांकि काफी पुरानी है, बट सेंस आज के समय यह कोच है, माना जा रहा है कि जो इनके बिलीव हैं चेंज नहीं हुए होंगे, चांसेस बहुत कम है इंडियन क्रिकेट टीम पाकिस्तान जाएगी। अगर हम बात करें क्या ऑल टुगेदर टूर्नामेंट को ही बॉयकॉट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये एक अलग ही मैटर ऑफ डिबेट है। तो अभी आने वाले कुछ महीनों में ये टॉपिक काफी डिबेट में रहने वाला है। भारत में होस्ट किया जाने वाला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2026 का और पाकिस्तान में होस्ट होने वाला आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी दोनों का क्या होगा, कुछ अपडेट्स आती हैं तो मैं आपको बताऊंगा। बस आप वीडियो लाइक और फॉलो कर लीजिए।